Hello friends, this is Harvinder Singh and welcome to the YouTube channel Learn with Harvinder Sir. और इस वीडियो में हम करेंगे नौवीं कक्षा की वनगी पुस्तक में से ईश्वर चंद्र नंदा जी की लिखी ikangi जिसका नाम है mondhari, इसकी hindi explanation. दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि इस वीडियो में हमने इस पार्ट को hindi में एक्सप्लेन किया है, पर अगर आप सबने हमारे साथ punjabi में इस पार्ट को समझना है या इसके प्रश्न उत्तर करने हैं तो हमने उसकी अलग से वीडियोस बनाई हैं जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं और आप सभी विद्यार्थी उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें। आओ शुरू करते हैं ikangi mondhari। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें ikangi का अर्थ है वह पता होना चाहिए। जो ikangi शब्द है वह दो शब्द एक और अंक के सुमेल के साथ बना है, मीन्स कि ये दो शब्द जोड़ के बना है। तो इसका मतलब है कि ikangi का अर्थ है एक अंक वाला छोटा जा नाटक। और mondhari का क्या मतलब है? mondhari का मतलब है मौन धारण करने वाला। मौन धारणा का मतलब है चुप रहना। तो इस ikangi में एक पात्र है, एक कैरेक्टर है जो कि शुरू से लेके एंड तक चुप रहता है और एंड में ही थोड़ा सा बोलता है, इसलिए इस ikangi का नाम है mondhari। और हम बात करेंगे इस ikangi के पात्रों के बारे में। तो पहली पात्र है इस ikangi की राम प्यारी। वह एक अधखड़ उम्र की तीवी है, जिसका मतलब है कि वह एक मिडिल एज वुमेन है। उसके पति का नाम है हरिचंद, जिसकी उम्र है साठ साल। और हरिचंद की सेहत काफ़ी ख़राब रहती है और उसको कई तरह की बीमारियां हैं। तीसरा पात्र है इस ikangi का मदन लाल, जिसकी उम्र है तीस बत्तीस साल। वह राम प्यारी का पणेवा है, जिसका मतलब है कि राम प्यारी की बहन ज्ञानों का पुत्र है। अगला पात्र है किशोर चंद, जो कि राम प्यारी और हरिचंद का पुत्र है और उसकी उम्र है तीस साल। तो इसके अलावा दो और पात्र हैं जो कि साधु हैं। एक साधु पतला सा है और वह मौनधारी है, वह शुरू से लेके एंड तक चुप रहता है और एंड में ही थोड़ा सा बोलता है। और जो दूसरा साधु है वह हट्टा कट्टा काफ़ी ज़्यादा चुस्त चालाक है। तो दोस्तों, इस ikangi के शुरू में हम ये देखते हैं कि हरिचंद है वह घर से बाहर जा रहा है और राम प्यारी उसे पीछे से आवाज़ मार के पूछती है कि कहाँ जा रहे हो। तो वह गुस्से से बोलता है कि डट्ठे खूह में जा रहा हूँ। तो वह अपनी पत्नी को कहता है कि पीछे से आवाज़ ना मारा कर, और कहता है कि मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ। उसके बाद हरिचंद है वह चला जाता है। और उसके बाद एक लड़का, एक कुली आता है, वह पूछता है राम प्यारी से कि चौदह नंबर क्वार्टर यही है, चौदह नंबर क्वार्टर है राम प्यारी का घर। तो राम प्यारी कहती है हाँ। तो वह छोटी सी ट्रंकी, ट्रंकी का मतलब है कि लोहे का बॉक्स, वह रख के चला जाता है। और उसके बाद घर में आता है मदन। वह अपनी मासी के घर आता है, राम प्यारी के घर आता है और कहता है मासी जी नमस्ते। अब जब मदन आता है तो उसका हुलिया हम देखते हैं तो काफ़ी बिगड़ा हुआ है। तो उसकी जो कमीज़ है उसका जो ऊपर वाला बटन है वह टूटा हुआ है, पगड़ी बहुत साफ नहीं है और पग के वलों में से सिर में बनी हुई, सिर में बांधी हुई पट्टी है वह दिखाई देती है, जिसका मतलब है कि मदन के सिर पे चोट लगी हुई है। और मदन अपनी मासी को कहता है कि तीन चार महीने हो गए मुझे घर से निकले हुए, कि तीन चार महीने से वो घर से निकला हुआ है। तो बात क्या है, तीन चार महीने से क्यों निकला हुआ है वह? तो उसका कारण है कि मदन और क्लर्क भूषण एक ही दफ्तर में इकट्ठे काम करते थे। अब क्या हुआ है दफ्तर में, उन्होंने मिलके, मदन और क्लर्क भूषण ने मिलके अड़तालीस हज़ार का, फोर्टी एट थाउजेंड का गबन किया। गबन करने का मतलब है पैसों की हेराफेरी की, घपला किया। तो उन्होंने घपला किया फोर्टी एट थाउजेंड का। तो मदन अपनी मासी को कहता है कि क्लर्क, वह क्लर्क भूषण की बातों में आ गया। क्लर्क भूषण ने कहा था कि वैसे आधे पैसे देगा और वह लालच में आ गया और उसने गबन कर लिया।
और जो भूषण है वह पकड़ा गया और भूषण ने मदन के पीछे पुलिस भी लगवा दिया। अब मदन के पीछे पुलिस लगी हुई है और वह पुलिस से बचता फिर रहा है। और उसके उसके बाद क्या होता है, थोड़ी देर बाद हरिचंद आ जाता है दवाई लेके। राम प्यारी से पूछते हैं कि कौन कौन सी बीमारी बताई है डॉक्टर ने, तो वह कहता है कि कई बीमारियां हैं, जैसे कि दिल की खराबी, खून की कमी, दिल की धड़कन, फेफड़े खराब, बारहमासी जुकाम। और डॉक्टर ने यह भी कहा कि अगर दवाई से आराम ना आए तो कई तरह के टेस्ट करवाने पड़ेंगे, जैसे कि खून का टेस्ट, थूक का टेस्ट। तो राम के राम प्यारी कहती है कि डॉक्टर आपको भरम में, वहम भरम में पाते हैं कि भरम में पाते हैं, आप किसी वैद्य के पास जाओ। तो उसके बाद क्या होता है, हरिचंद राम प्यारी को मदन के बारे में बताते हैं कि मदन आया हुआ है। वह ये भी बताते हैं कि मदन ने पैसों का गबन किया है, पैसों की हेराफेरी की है और उसके पीछे पुलिस भी लगी हुई है। अब दोनों पत, दो, दोनों पति पत्नी राम प्यारी और हरिचंद मिलकर यह सलाह करते हैं कि उनके पुत्र किशोर को यह बात नहीं बताएंगे और मदन को सुबह ही घर से भेज देंगे। अब थोड़ी देर बाद क्या होता है कि दो साधु वो आते हैं, एक माड़ा सा मीन्स कि एक पतला सा mondhari होता है और दूसरा हट्टा कट्टा चुस्त चलाक होता है। और दोनों साधु आके ज़मीन पर बैठ जाते हैं। राम प्यारी साधुओं का सत्कार करती है, उन्हें फल खाने के लिए देती है और साधु से कहता है कि तो आपके घर में काफ़ी कलेश है। राम प्यारी कहती है कि उनका शरीर काफ़ी डिग पे है, जिसका मतलब है कि हरिचंद की सेहत काफ़ी ख़राब है। तो साधु कहता है कि महाराज, अब महाराज कौन है, mondhari। अब साधु mondhari के बारे कहता है कि आज से दसवें दिन में मौन खुलेंगे और वह जिस कार्य जिस काम में ध्यान देंगे वह कार्य सिद्ध हो जाएगा। और उसके बाद क्या होता है, हरिचंद आ जाता है। हरिचंद का स्वभाव थोड़ा सा मजाकिया है, वह साधुओं के साथ मजाक करता है। तो वह साधुओं को अपनी बीमारियों के बारे में बताता है। साधु कहते हैं कि आप विलायती औषधि खाते हो, जिसका मतलब है कि आप अंग्रेज़ी दवाई खाते हो। तो वह कहता तो साधु कहता है कि वह बहुत गर्म होती है, खुश्क होती है, कि उससे आपकी सेहत को कोई लाभ नहीं मिलेगा। और महात्मा, महात्मा कौन है, mondhari, कि महात्मा आपको कोई औषधि दे, देंगे जिससे आपकी काया कल्प हो जाएगी। वह दवाई उन्होंने नारायणगढ़ के ठाकुर साहब के लिए बनाई थी कि महात्मा आपको देसी दवाई देंगे और, और आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। तब साधु ये कहता है। उसके बाद साधु कहता है कि सौ रोगों का एक ही इलाज है, अभी सौ रोगों का एक ही इलाज है, वह इलाज है दान। अब उसके बाद हरिचंद है मजाक में कहता है कि गरीब बंदा पेट पाले, डॉक्टरों को दे या दान करे। तो साधु कहता है चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी ना कटियो नदी ना कटियो नीर, दान दिए तन ना कटे, कह गए भगत कबीर। तो वह एक दोहा बोलता है, तो इसका अर्थ क्या है, इसका मतलब क्या है? तो इसका ये मतलब है कि चिड़ी नदी में से चोंच भर के पानी ले गई है, थोड़ा सा पानी पी के चिड़ी ले गई है और नदी का जो पानी है वह कम नहीं होगा। इसी तरह दान देने से जो धन है वह घटेगा नहीं, कम नहीं होगा, यह भगत कबीर जी कह गए हैं। तो यह है इस दोहे का अर्थ। तो उसके उसके बाद क्या होता है, उसके बाद किशोर आ जाता है। और किशोर राम प्यारी और हरि हरिचंद का पुत्र है, वह नवे ख्यालों वाला जो है लड़का है और वह साधुओं पे विश्वास नहीं करता। और वह साधुओं को देखता है और अपने माँ बाप को कहता है कि इन इन पखंडियों को मुंह ना लगाओ, ये वेले हैं, निकम्मे और मुफ्त खाने वाले हैं। उसके बाद साधु साधुओं को कहता है कि आप दोनों निकलो यहाँ से। और वह ये भी कहता है कि दो मुलजिम हैं, पुलिस से भागे हुए हैं और एक का हुलिया साधु के साथ मिलता है।
अब मीन्स कि किशोर को यह लग रहा है कि जो साधु हैं वे भागे हुए मुलजिम हैं। अब दोस्तों, एक तरफ तो हमने देखा कि किशोर है वह साधुओं का सत्कार नहीं करता उन्होंने और उन्हें घर से जाने के लिए कहता है, और दूसरी तरफ राम प्यारी और हरिचंद साधुओं का बहुत सत्कार करते हैं। तो उसके बाद क्या होता है, राम प्यारी साधुओं को भोजन करने के लिए कहती है और मदन को कहती है कि मदन तू भी संतों के दर्शन कर ले। अब साधु और मदन के बीच में बातें होती हैं। तो साधु मदन से पूछता है कि तेरी उम्र कितनी है? मदन कहता है कि बत्तीस साल। अब साधु मदन को कहता है कि इस उम्र में तेरे को चोट लगनी चाहिए। तो मदन कहता है कि हाँ, मैं सीढ़ियों से गिर गिर गया था और मेरे मत्थे पे सिर पे चोट लगी है। और साधु मदन को कहता है कि जो तुम्हारा कष्ट है वह दूर होने वाला है और दौरा भी तुम्हारा समाप्त होने वाला है। और उसके बाद साधु मदन को mondhari की तरफ इशारा करके कहता है कि इसको नमस्कार करो, यह बहुत ही करने वाला है। और उसके बाद जो किशोर है वह अखबार लेके आ जाता है और वह दिखाता है कि दो मुलजिम भागे हुए हैं। अखबार में दिखाता है कि एक का चेहरा साधु के साथ बहुत ज़्यादा मिलता है। तो उसके बाद साधु कहता है कि संत की महिमा कोई विरला जाने। तो वह अपने आप को संत कहता है और कहता है कि संत की महिमा कोई विरला ही जाने। और उसके बाद किशोर जवाब देता है कि संत की महिमा पुलिस पहचाने। अब किशोर है वह पुलिस बुलाने जा, जाने वाला होता है। क्यों कि पुलिस बुलाने जा रहा होता है? साधुओं को पकड़वाने के लिए। और हरिचंद्र किशोर को रोकने की कोशिश करता है, बट किशोर है रुकता ही नहीं। तो उसके बाद क्या होता है कि जो मदन है वह पुलिस से आप ही भागा होता है और मदन भी जाने लगता है। तो उसके बाद साधु मदन को पकड़ लेता है। मीन्स कि एक साधु मदन को पकड़ लेता है और कहता है कि कहाँ जा रहा है बच्चों? mondhari mondhari की तरफ इशारा करके कहता है कि शनाख्ती दाग, पहचान का दाग इसके मत्थे पे, इसके सिर पे है। तो उसकी पट्टी खोल देता है, mondhari की तरफ इशारा करके उसका जो दाग है वह दिखाता है। अब हुआ क्या है, असल बात यह कि जो दो जो दो साधु हैं वह पुलिस वाले हैं, उनका क्या मकसद है, वह मुलजिम मदन को पकड़ने आए हैं, उसको पकड़ने आए हैं। और मदन की पहचान क्या कि उसके सिर पे चोट लगी हुई है, तो पहले पुलिस वालों ने उसकी पहचान करनी है और उसके बाद उसको पकड़ना है। तो उन्होंने उसकी पहचान कर ली, सिर पे निशान देख लिया और उसके बाद उसे पकड़ भी लिया। और उसके बाद जो साधु है वह मदन को कहता है कि सौ दिन चोर के एक दिन साध का। तो उसके बाद क्या होता है कि mondhari जो अब तक बोला ही नहीं बोला ही नहीं होता, वह रिवॉल्वर तान देता है, मदन के ऊपर रिवॉल्वर रख तान देता है और वह अपनी नकली दाढ़ी उतार देता है और कहता है खबरदार हिलो मत, मैं इंस्पेक्टर दीपचंद। और दूसरे साधु को कहता है कि हवलदार जाने ना पाए मुलजिम। और मदन कहता है कि मैं मारे आ गया। तो इस तरह जो पुलिस है वह अपने मकसद में कामयाब हो जाती है। पुलिस का क्या मकसद होता है? मुलजिम मदन को पकड़ना। तो दोस्तों ये थी एक बहुत ही बढ़िया ikangi जिसका नाम है mondhari। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबको यह ikangi बहुत ही अच्छी तरह समझ आ गई होगी। अब हम बात करेंगे इस ikangi के विषय में, विषय के बारे में कि इस ikangi का क्या विषय है और इस ikangi में किस बात का प्रगटावा किया गया। तो हमने देखा कि इस ikangi में तीन चीज़ों का प्रगटावा किया गया। एक तो वहमों भरमों की समस्या का प्रगटावा किया गया कि जो हरिचंद है और उसकी पति राम प्यारी है वह दोनों उन दोनों में वहमों भरमों की समस्या थी और वे वहम भरमों में विश्वास रखते थे। दूसरा, गबन करने वालों के चरित्र को पेश किया गया है, जैसे कि मदन के चरित्र को पेश किया गया है और जिसने कि गबन किया, जिसने कि पैसों का धोखा किया, हेरा फेरी किया। और तीसरा, पुलिस की सफल कारगुजारी की किस तरह पुलिस ने केस सॉल्व किया, किस तरह पुलिस ने साधु के भेस में आई और अपने मकसद में कामयाब हुई, मुलजिम मदन को गिरफ्तार किया। तो इस बातों इस बातों का प्रगटावा इस एकांगी में किया गया है। तो दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबको यह एकांगी बहुत ही अच्छी तरह समझ आ गई होगी। पर इस एकांगी की हमने और भी वीडियोस बनाई हैं जिसमें punjabi explanation और प्रश्न उत्तर वाली वीडियोस शामिल हैं और आप सभी विद्यार्थी उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें। अब दें अपने अध्यापक सरदार हरविंदर सिंह को इजाज़त। सत श्री अकाल।